फिटर भर्टर चैनल में सभी स्टूडेंट का बहुत-बहुत स्वागत है जो स्टूडेंट फिटर टर्नर या मर्शीनिस्ट किसी भी टिर्ट से है और टेक्निकल एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए हम एक T20 सीरीज चला रहे हैं जिस T20 सीरीज में हम 20 टेक्निकल कोशन बताते हैं और उन्हें बाकायदा चित्र सहत समझाते हैं लेकिन आप T20 सीरीज का केबल 20 कोशन को मत ध्यान दीजिए क्योंकि 20 कोशन में आपके मैं लगभग 80 कोशन कवर करूँगा और इस वीडियो को आप मिस मत कीजिए और हमारा पूरा वीडियो देखिए यदि आपको T20 सीरीज का में ये 5 वीडियो अपलोड कर रहा हूँ तो यदि आपको मेरे पुराने वीडियो देखना हूँ तो आप हमारे चैनल पर जाकर के या इस वीडियो की description box में जाकर के हमारे 5 वीडियो देख सकते हैं जो मैंने T20 सीरीज में अपलोड किया है यदि आप नए हो तो हमारे चैनल फिटर फिटर को सब्सक्राइब करें तो आँगे आप T20 सीरीज का आनन्द ले सकते हैं और question कम पढ़ करके अधिक question का अनन्द ले सकते हैं हम question स्टार्ट करते हैं आज कर जो हमारा पहला question है निम्न में style drilling machine कौन सी होती है अब हमें इसमें सबसे पहले तो हमें अपने question का अंसर बताना है फिर इसके बाद हमें और other question बताने है तो style drilling machine कौन सी होती है तो सबसे पहले हमें यह समझना पढ़ेगा कि drilling machine कितनी प्रकार की होती है तो drilling machine हमारी दो प्रकार की होती है एक drilling machine ऐसी होती है जिसे हम एक जगह से दूसी जगह ले जा सकते हैं और एक drilling machine ऐसी होती है जो अपने जगह पर इस्थिर रहती है तो जो अपनी जगह पर इस्थिर रहती है उसे इस्थाई डिलिंग मसीन कहते हैं और जो एक जगह से दूसरी जगह जाती है उसे हम पोटेवल डिलिंग मसीन कहते हैं तो इस्थाई डिलिंग मसीन हम देख लेते हैं इसमें से पहला तो रुका हुआ जो एक जगह पर रुका हुआ रहता है उसे हम stationary कहते हैं वो जो चलता है उसे हम dynamic dynamic कहते हैं तो ये दो सब्द याद कीजिए stationary का मतलब होता है रुका हुआ और dynamic का मतलब होता है चलने वाला तो dynamic सब्द आपको कई जगह मिल जाएगा आप हमें portable में एक बात बताना पड़ेगी हमारा answer D answer हो गया लेकिन हमें ये 3 option भी समझाना पड़ेंगे तब ही हम 20 question में 80 question cover कर पाएंगे जो हमारी portable dealing machine होती है ये handling machine type में ही होती है इसे हम एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं माल लीजे रैचेट dealing machine भी एक प्रकार की portable dealing machine होती है जो 3rd number पे लगी इसका उपर रेल की पटरियों पर जगह जगह ले जाने के लिए करते हैं और इससे हम 20 mm तक की drilling कार के लिए कर सकते हैं रैचेट dealing machine में handling machine जो होती है ये handling machine होती है और इस question का answer हमारा फीजिश कु geliyor थे जो नेक्स कुशन हम करते हैं हमार जो next question है potable dealing machine में कितने ब्यास तक का drill बांदा जा जा सकता है जो हमारी potable dealing machine होती है उसने हमें ये बताना है कि कितने ब्यास का drill हम बांद सकते हैं इंग्लिज बाले बच्चे हैं वो English करके तोड़ा कर सकते हैं लेकिन English में थोड़ा mistake हो सकता है, क्योंकि मैं Hindi medium भाला हूं तो इसलिए थोड़ा बहुत mistake हो सकता है, पर आप इतना भी mistake नहीं होगा कि नहीं समझपाओगे, how many diameter drill are tied in a portable drilling machine यानि कि हम कितने ब्यास तक का drill हम portable electric drilling machine में बान सकते हैं तो अब इसमें देख लीजिए सबसे पहले मैं इसका answer बताऊँगा तो इसका जो answer होगा इसका first answer right answer होगा हम portable electric drilling machine होती है जी हमारे जो question में पूछी गई है इसमें हम 12 mm तक का ब्यास का drill बान सकते हैं तो हमारे इस question का answer होगा first answer हम यह जो नीची option लेखे गए इनको भी मैं बता देता हूँ जो 100 mm दिया है दूसरे option में जो हमारे इस question का answer नहीं है लेकिन किसी question का answer है वो होगा radial drilling machine यह हमारी radial drilling machine होती है radial drilling machine में जो हम highest 100 mm ब्यास का drill बान सकते हैं जिसका number MT6 होता है MT6 नंबर जो होता है वो 100 mm तक कर रहता है इसका 20 mm इसमें दिया गया है यह भी किसी question का answer है वो है ratchet drilling machine ratchet drilling machine में हम 20 mm ब्यास तक कर डिल कर सकते हैं क्योंकि जब दो पत्रियों रहती है जिसका 20 mm होता है तो अगर यह 20 mm आंसर पूछा जाएगा तो यह ratchet का हो all इसका answer हो नहीं सकता हम next question करते हैं light duty electric drilling machine कितने bolt पर चलती यह question आप सोच रहे होगी कि इसमें bolt हमने पूछा है तो क्या electrician का question है तो दोस्त जितने भी हमारे technical exam होते हैं इसमें कुछ question फिटर के electrician में आ जाते हैं कुछ question electrician के फिटर में आ जाते हैं इसलिए कोई मत्मेद नहीं करना है आपको कुछ electrician का भी सीखना पड़ेगा मैं अगले कुछ दिनों के बाद एक फिटर वाले बच्चों के लिए machinist टेर्नर के लिए एक electrician का वीडियो डालूँगा तो उससे आप electrician की भी थोड़ी सी जानकारी ले सकते हैं तो इसका जो है light duty electric drilling machine कितने बोल्ट पर चलती है तो हमें इसका बोल्ट बताना है तो यह बोल्ट लिखे गए है तो इसका जो answer होगा वो 110 से 120 वोल्ट होता है जो हमारी light duty electric drilling machine होती है और जो heavy duty electric drilling machine होती है जो 12 mm या 12 mm से अधिक का drill बान सकती है तो उसका answer होगा 220 से 250 तो हमारे खेर इस question का answer हो जाएगा second answer या B answer right answer हो जागा heavy duty 220 से 250 वोल्ट पर काम करती है 18 वोल्ट जो मैंने लिखा यह भी किसी question का answer है लेकिन फीटर में सायद यह question ना हो यह हमारा answer होता है आज के समय में जो mobile के charger आ रहे है वो 18 वोल्ट के आ रहे है वो जो 440 वोल्ट लिखा हुआ है यह 440 वोल्ट हमारी जो घर की supply रहती है registered रहता है वो 440 वोल्ट के जो है current हमारे यहां आता भली 404 वोल्ट का ना आता हो कम आता है लेकिन जो लिखा हुआ रहता है वो 5 एंपियर और 440 वोल्ट का जो registered होता है कि हमारे जो supply रहती है next question हम करते हैं एक question का answer आप देख लीजिए petroleum या besputak सामान की factory में किस drilling machine का प्रियोग किया जाता है जहां बिजनी नहीं होती है अब आपके mind में ये जरूर बात आ रही होगी कि प्रोटोलिया मतहत प्रिटोल जहां से निकल रहा है besputak सामान या बारूत जिस तरीके से निकाली जाती है जैसे जो बारूत भरती है जो गोलों में तो उसकी factory है उसकी factory कहां होगी जहां पर हम प्रोटोल को निकालेंगे नीचे से और हम बारूत को निकालेंगे जिससे हम बड़े बड़े गोले बनाएंगे उसमें यदि हम electric drilling machine का यूज कर लेंगे तो electric drilling machine से जो हमारा electric का चिनगारी होगी इससे blast हो सकता है ब्लास्ट होने से हमें बचाना है और drilling तो करना ही है तो इसलिए वहाँ पर जहां पर हमें यह काम करना है या दूसरा इसमें डिखा जहां बिजली ना हो पहला तो मैंने काम बता दिया कि जहां पर बिजली ना हो तो वहाँ पर हम कौन सी drilling machine को प्योग कर सकते है देख लीजिए pneumatic drilling machine electric का तो हमें करना नहीं है radial drilling machine भी electric से चलती है और normal drilling machine भी electric से चलती है इसलिए हम इसका answer लगाएंगे इसका first answer सही करेंगे यह first answer इसका right answer होगा इसमें जो हमने तीनों बताए हैं यह तीनों तो यह तीनों नहीं हो सकते हैं तो इसमें जो first number पर दिया है pneumatic drilling machine तो इसका answer जो होगा यह pneumatic drilling machine होगा क्योंकि यहर के द्वारा चलाई जाती है और इसमें दूर किसी बाहरी प्लेस पर वहाँ पर हम compressor के द्वारा हवा को उत्पन करते हैं जहां पर हमें काम करना है वहां पर बिजली का कोई काम नहीं रहता है pipe के द्वारा जाता है जो मैं एक वीडियो में अभी दिखा दूँगा इसका first answer right answer हो जाएगा कि देखे इस्टुडेंट यह जो मसीन है यह निमेटिक डिलिंग मसीन है जिसका कौन 120 डिगरी होता है यह हमने डिल बांदा और यह pipe लगाया हमने जैसे pipe को लगाया हमने तो जिसमे यह आरा रहा है आवा जा रही हो यह डिलिंग करिक्रिया हो रही है तो इयर की द्वारा चलता है देखे आपको दिखाई दे रहा होगा हावा एकदम उड़ता होगा धूल के साथ दिख रहा है तो यह निमेटिक डिल मसीन होती है जिसके द्वारा हम बिश्वोटा सामान या किसी जहां पर लाइट की वैस्ताना हो जहां पर आग लगने का ड फिफ् chopped नमर का question है निम्न में अलग बिकल पहचान हो इसमें हमें देखना है कि इसमें different option कौन सा है तो इसमें पहले नमर पर दिया है sensitive dealing machine दूसरे में दिया प्लर डिलिंग मसीन, तीसरे में दिया pouletrk डिलिंग मसीन और čौथे में दिया गैंग डिलिंग मसीन, आपको आप कैसे इसमें देखना है या तो इसमें आप देखिए ब्यास के एसाब से या इस्थाई होने के इसाब से देखिए जो मैंने अब थार्ड ओप्सन अलग ओप्सन हो जाएगा नेक्स कोशन हम करते हैं गेंग डिलिंग मसीन में कितने स्पिंडल होते हैं इसको बहुत अच्छे से आप समझेए गेंग डिलिंग मसीन और मल्टी इसमें जो हमारी मल्टी स्पिंडल डिलिंग मसीन होती है इसमें कई सारी स्टू चल जाएगा इसमें क्या होता है कि हम इसमें दो किनिया तीन किनिया चार किनिया लाइन से कर सकते हैं लेकिन हमें उतने ही operator चाहिए जैसे दो spindle है तो दो operator चाहिए तीन spindle हो तीन operator चाहिए क्योंकि अलग-अलग spindle अलग-अलग operator पकर के चलाएगा अलग-अलग सब में motor रहेंगे अब इसमें जो है एक spindle किसमें होता है दूसरा option दिया है तो जो normally dealing machine होती है चाहे वो radial dealing machine हो, bench dealing machine हो और player dealing machine हो उसमें एक ही spindle होता है चाहे वो handling machine हो electric dealing machine सब में एक spindle होगा चाहर से 48 spindle यो होते है यह हमारी multi spindle dealing machine होती है उसमें 4 से 48 spindle होते है 100 spindle किसी dealing machine में नहीं यह जो machine बनी हुई है यह multi spindle dealing machine बनी हुई है इसमें देखिए उपर 4 gear लगे हुए है यह बीच के center gear से चुड़े हुए है और नीजे 4 spindle हैं यह zoom करके मैं दिखा रहा हूँ आपको तो इसमें एक ही gear से 4 gear यह चल रहे है वो इस चारों gear से नीचे 4 spindle हैं वो एक साथ एक ही rpm पर चलेंगे वो चार hul कर देंगे तो इस तरीके से हमारी होती है multi spindle dealing machine प्यारे student ए जो हमारी machine है यह 4 spindle लगे हुए है चारों लेकिन चारों के lever देखिए अलग-अलग हैं इसमें एक ही lever से नहीं चला सकते हैं जिस प्रकार से हमने पिछली machine दिखाई थी उस machine में एक ही lever से 4 चल रहे थे लेकिन इसमें अलग-अलग lever से अलग-अलग चलाएंगी देखिए मैंने पहले को चलाया पहली चल रहे है अलग से अब दूसरी को चलाएंगे दूसरी अलग handle है अलग से चलेगी दूसरा operator चाहिए इसको अब तीसरी चलाके मैं दिखाऊंगा यह यह तीसरी का जो है spindle है यह तीसरी यह चल रहा है देखिए यह तीसरे नमबर के गेंग मसीन है इसका चौते नमबर का यह spindle है यह चार spindle वाली हमारी जो मसीन है घेंग डिलिंग मसीन है से दोна स recharge spindle हो सकते है तो चारों पे अलग अलग operation कर सकते अलग अलग handle होती है यह थो की टेवल है इसकी, आरपीयम लगबाग G-42 इसको हम चला सकते है, ड्रिलिंग मसीन की षीट किन बातों पर निर्वर करती है, जो हमारी ड्रिलिंग मसीन कितनी पर चलाना है, कम पर चलाना, ज्यादा पर चलाना, तो एक question बहुत ही important है जो हर एक jam में आता रहता है इसको miss नहीं करना है कि जब हम drill का ब्यास अधिक कर देते हैं तो speed कम हो जाती है और जब हम कम ब्यास कर देते हैं तो speed अधिक हो जाती है तो ब्यास पर nervous करता है तो इस पर ब्यास दिया देगे इसमें दूसरे नमबर पर ब्यास सब्सक्राइब हुगा लेकिन हमें अभी सभी दिया है जब हाड में सफीड कम रखना पड़ेगी या कमी इसको चला सकते हैं कूल एक हमें को सारे यह तो हमें सारे अप्सन को पढ़ना है ध्यान रखना है और इसका अन्सर और राइट आंसर हो जाएगा next question socket head screw के head को इस्थान देने के लिए कौन सी किरिया करते हैं socket head screw सबसे पहले हमें socket head screw समझना पढ़ेगा socket head screw इस तरीके का रहता कि 90 degree में इसका head होता है इस तरीके से उसका उपर ऐसे round रहता है इसमें hexagonal slot होता है उपर जिसे हम allen key लगा कर खोलते हैं इस तरीके का slot रहता hexagonal जिसमें हम allen key लगा कर हम इस screw को टाइट करते हैं तो यह 90 degree का head होता है इसको हमें बिठालना पढ़ता है सताय से उपर उबरा हुआ ना रहे तो इसके लिए हमें 90 degree में hole को बढ़ा करना पढ़ेगा 90 degree में hole को बढ़ा करने के लिए इसमें जो किरिया दी गई है कुछ गहराई था कि इसे हम counter boring कहते हैं तो इसका third answer right answer हो जाएगा लेकिन हमें और किरियां भी समझना पढ़ेंगी हम समझा देते हैं इसमें जो होता है जब dealing कारिकिरिया करते हैं तो जब deal hole आरपार होता है तो इसके दूसरे सिरे पर छोटे चोटे बर अबर आते हैं जिससे कभी bolt को हम करते हैं तो बोल्ट का हैड बैठता नहीं इसलिए हम उसके उपर के spot को साब कर देते हैं यह आप spot से समझेंगे spot का मतलब होता है कोई खुरदरी सता है spot को face कर देना अरधात उसकी facing कर देना उसे आप spot facing कहते हैं facing तो आप समझते होंगे facial से क्योंकि जब किसी साधी में जाते हैं तो facial कराके बढ़िया जाते हैं एकड़म चिकने हो करके तो यह सताय को चिकना करने के लिए spot facing की जाती है ताकि bolt का head बैठ जाए इसके बाद counter sinking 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 से आप समझ जाओ sinking किरिया इस तरीके से होती है conical shape में तो जब किसी conical screw को सताय से नीचे बिठालना हो तो हम counter sinking किरिया कहते हैं तो यह counter sinking हो जाएगा ट्रपेनिंग जो होती है ट्रपेनिंग बहुत ही important question है बड़े size की जा हमें बृत काटना होते हैं किसी seat में से तो एक प्रकार का tremel जैसा एक tool होता है जिसे हम ट्रपेनिंग के लिए कभी भी आ सकती है कि बड़े डाया के circle काटने के लिए किसका प्रयोग करते हैं तो कर रहा है तो इसमें माद्यम का मतला माद्यम लिख दिया है ठीक है लेकिन इधर पर cooling माद्यम लिखना चाहिए देख लेते हैं English में यही हो जाता है एक्जाम में भी हिंदी में थोड़ा अलग रहता है तो हम इंगलिस पढ़के समझ सकते हैं इसलिए जो भी हिंदी मीडिय में रहता है mobile oil और lawd oil दिया गया है तो जो मारा जो mobile oil जो रहता है यह mobile oil नहीं इसमें नहीं हो way more oil जो होगा यह मल्सी तील में रहता है इसके बादए लॉड oil दिया गया है तो मैंने कई बार पिछले वीडियो बहुत ही important question थोड़ा math का इसमें input है इसलिए कई लोगों को इसमें दिक्कत होगी लेकिन आप यदि जिस तरीके से मैं समझा रहा हूं तो उस तरीके से आप समझोगी तो आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी और आप वीडियो को कट मत कीजिए पूरा वीडियो देखिए ताकि आपको अच्छे से समझ में आए फिलो में देखिए तो सबसे पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि यह tape size क्या होता है तो दोस्त मैं बता देता हूं इतार यह कोई job है इसके अंदर हमें हाप इंची bhw thread काटनी है bhw को full form होता है British standard bit bar thread यह British thread होती है तो जब हमें इसमें thread काटना होगी तो जो हमारा tape रहता है तो tape अपने आप इसमें चूरी नहीं काटेगा पहली इसमें hole करना पड़ेगा लेकिन hole जो हम करेंगे वो थोड़ा छोटा करना पड़ेगा ताकि tape इसमें tight जाएगा तभी यह चूरी Tds-2D क्या सुनें दोस्त Tds बरावर Tds-2D यह सूत्र इसमें नहीं लगेगा क्यों नहीं लगेगा क्योंकि यह metric thread नहीं है British thread है तो British thread में कौन सा सूत्र लगेगा मैं लिख दीता हूं इदर Tds बरावर Tds into 7 बटे 8 माइनस 1 बटे 32 इंच कुछ ITI वाले student इस सूत्र को याद नहीं करते हैं तो यह आप याद कीजिए क्योंकि theory की किताब से कभी भी कुछ भी आ सकता है आपको छोड़ना नहीं है सब कुछ को थोड़ा थोड़ा हर चीज पढ़नी है अब इसकी हम value रखे साथ आठ का नीचे हो जाएगा अर्दुनी 16 अब इस माइनस 1 बटे 32 अब इसको हमें हल करना है आगे आगे मैं हल करके बता देता हूं आपको इसको हमें हल करना यह भिन बन गई है हमारी तो इसको मैं हल करता हूं कि किसको इसको एक साथ बटक भटे 16 माइनस एक बटे 32 आया इसका आंसर आया आप चाहो तो इसको पैन कोफिसे भी हल कर सकते तो इसका फर्स नसर राइट अनसर हो जाएगा हम जो होल करेंगे वो तेरा बटे 32 का करेंगे अब आप सोच रहे होगे कि हमारा 1 बटे 2 साइज था, इसे 13 बटे 2 इंच जो BSW 30 ये बड़ा साइज होता है, 13 बटे बटे 2 इंच जो है छोटा होगा वो दिखने में बड़ा आपको लाग रहा है, कि ITI आपने कर ली है ITI करने के बाद अपने आप नौकरी नहीं मिलती है ए दिमाग से निकाल दीजिए कई आपको बहकाने वाले students भी मिलेंगे आप लगे रहिए सारे वीडियो हमारे देखिए जो किताब आपके पास उसका दिन कीजिए एक ना एक दिन ऐसा आएगा आप जरूर सफल होगे और उसी उम्मीद के साथ हम 11th question 11th question करते हैं तो मारा 11th question है M10 into 1.5 के लिए tape deal size तो जो मैंने 10th question में जो सूत्र बताया था वो सूत्र दर काम करेगा क्योंकि यह metric thread है हमें कैसी पता चला student metric thread है क्योंकि इसमें M लिखा हुआ है अब इसका सूत्र लेखेंगे TS minus 2D TS कितना है? TS 10 minus depth रखेंगे इदार metric thread की depth आप याद कर लिए metric thread की depth जो होती है 0.6134P होती हम इदार रखेंगे 0.6134P और यह 2 है fate καते हैं तो हम इसमें 2 तक ही Wahrly ωर्य, 22 फिया हो जाएगा इसमें दोनों का गुड़ां करेंगे 10 में से माइनस करेंगे तो हमारा आंसर आयागा 8.17 अब 8.17 नहीं दिया तो 8.15 तो हमारा सेकंड आंसर गूंट आंसर हो जाएगा इसमें एक जानकारी और देना चाहूंगा मैं कि एम जो होता है मीट्टे को होता है, 10 होता है, दस होता है, ब्यास होता है और जो 1.5 होता है, पीछ होता है, इतना कोश्चन भी कई बार तो किसी भी कोश्चन की एहमियत को आप कम मत समझेता है next question हम करते है, 12 question Black Iron Seed का Material क्या होता है Black Iron Seed तो एक Black से हम समझें कि क्योंकि लोहे का रंग जियुथ है Black होता है लेकिन Black Iron Seed जो होती है वो Milanisिटील की भी होती है और Rot Iron की भी होती है लेकिन सबसे जो अच्छी होती ही वोра Red Iron की होती है लगवाग 1.2 mm मोटी seat को काट सकते हैं और snip जो होता है केंची का बड़ा रूप होता है snip जो होता है जिससे हम seat को काटते है तो इसका angle होता है इसमें angle कैसे होता है मैं इस question के बाद एक video आपको या एक चित्र add कर दूँगा इससे आपको पता चल जाएगा इसका जो angle होता है snip का angle होता है 80 degree snip का angle 80 degree होता है shear जो होता है 87 degree होता है केंची का angle जो होता है 90 degree angle किसी भी shear cutting tool का जो sharing करिया करके काटता है उस किसी भी tool का angle 90 degree नहीं हो सकता अब मैं एक थोड़ा सचीत बना के आपको दिखा दिता हूँ कि जो हमारी shear होती है इस तरीके से होता है तो एक तरफ हलका taper रहता है इस तरीके से मैं दिखा दिता हूँ इस तरीके का इसका जो cutting यह होता हलका से किनारी से तिर्षा रहता है सिर्षा नहीं होगा तो steering कारी करी रिया नहीं कर पाएगा next question नहीं करते है बड़े radius किस question में दिया है पड़ लीजिए बड़े radius या बाहरी कर्व किस से काटना संभा हों है big radius in external curve cutting in which नहीं हमें बड़े radius को काटना है वह सेनिप को काटना है मल दीजे हम यह bent snip से इस तरीके से काट रहे हैं बड़े radius को तो यह इस तरीके से काटेगा तो इस तरीके से हमें नहीं काटना जिस तरीके से मैंने यह बनाया है इधर पर इस तरीके से काटना गलत है क्योंकि इसकी जो चौँच होगी मुगी यह अंदर घुज जाएगी तो सिनिप का प्रियुक किया जाता है फर्स्ट अंसर हो जाएगा छोटे radius का अंसर बेंट सिनिप हो जाएगा दोनों इसका अंसर होगा नहीं हम next question करते हैं 15 question सिनिप किस किरिया से कटाई करता है यह question को अभी मैंने इसका answer पिछले question में बोल दिया है कि कोई भी सिनिप केंची स सिनिप हो जो होते हैं यह किर्मानुसार का इसका अंगल दिरे बढ़ती चली जाती है क्योंकि आपको मालूम है कि जब कटिंग एज का एंगल बढ़ता है तो अधिक मॉटी सीट को अधिक हाट सीट को भी काट सकता है तो केंची से हम कपड़ा काटते है तो इसका साथ करें,कि इसमें जो किया होती है, वह शेरिंग कर जाता है, जिसमें इसमें कोई भी चिप्स यह और नहीं निकलते हैं, उसे हम सेरिंग किरिया कहते हैं, डिलिंग कि लिए होल करने के लिए है बेंडिंग के लिए सीट को मुल्चने के लिए कि जाती है फोर्जिंग केerness में जौप को सहारा देने वाला टूल है सीट में जो होता है उस को अलग अलग कार में बनाया जाता है ताहे आधे हूं उसको सहारा देने के लिए एक मत्रह्म हो ta जिसे हम stake कहते हैं, stake एक छोटे प्रकार की handle होती, जो handling लिखा है, इसका उपयोग हम forging swap में उपयोग करते हैं जो मैं बताया हूं hammer vous po hemmels जो होता है is में seat पर चोट लगाने का लिए उपयोग करते है, scratch awall जो होता है, इससे इस तरीके का यंजreg लगा होता है। तो इस तरीके से हम बहुत सारे question को memory में रख सकते हैं next question seat की overlapping को बचाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं जब हम कोई seat से कोई part को बनाते हैं तो उसमें क्या होता जब हम seat को मोडते हैं तो seat तरकी उपर चड़ जाती है कैसे चड़ जाती है जिस तरीके से कोई हमारी किताब है इस तरीके से और इस किताब पर हम cover चड़ाते हैं तो जो हम cover चड़ाते हैं तो हमारा cover ऐसे चड़ता है इधर पर fold होने लगता बीच में तो इस बीच में fold होने लगता जो हमारा paper पर तो उस पेपर को हम इस किताब पर कवर चड़ाते हैं तो पेपर को कार देते हैं भी से ताकि जा हम किताब खोलते हैं बंद करते हैं तो उवरलेपिंग नहीं होती है तो इसी तरीके से सीट की ओवरलेपिंग से बचाने के लिए उतनी सीट को हम हटा लेते हैं तो उस हटाने को बोलते हैं नोच ना जिस तरीके से किसी नोच को हटाया जाता है नोच के किसी चीज को हटाते हैं नोच नोच ना आप लोग बहुत अच्छे से जानते होंगे तो इसको गोलते है नोच, seat की ओवर लिपिंग से बचाने के लिए seat को नोच लिया जाता है 20 से, तो उसे नोच कहते हैं, हेम जो होता है, यह भी seat metal में यूज होता है, इसमें seat के किनारे को मजबूद बनाने के लिए हेम किया जाता है, जिस तरीके से हम किसी कपड़े में तु कख गए, दोनों एक ही चीज़ होती है, नेक्स को चनक करते हैं, भी नोच कितने ृडिग्री पर बनी होती है, जो हमारी भी नोच होती है, इसको मैं आपको बता देता हूं, यह 90 डिग्री पर होती है, कैसे होती है, जैसे यह seat है, यह 90 डिग्री में हमने slot काट दिया, तो इधर से यहाम मोड़ेंगे ऐसे उठाएंगे इस तरीके से ऊपर की तरफ हमाँ लगा करते हैं ऊपर की तरह यह टी नंटी डिगरीम slant noach होती है यह 45 degree में होती है और बायर noach 30 degree में होती है तो यह 45-30 भी आंसर रयात किजिए 45 degree में slant noach होता है जब किसी चीज को तिर्षा बनाना पड़ता है जैसे हमारे चक्की के उपर का जो डाला होता है जिसमें हम अनाज भरते हैं वो slant noach की द्वारा तिर्षा बनाया जाता है और जो बायर noach होता है 30 degree पे होता है जब किसी बाल्टी के जो एज पर तार डालना होता है तो उसमें 30 degree का गुरू काटा जाता है जो 3D लिखा होगा यह बहुत ही important question लिखा होगा है जब तार डालना होता है तो seat को कितनी दूरी से मोड़ा जाता है तो seat को 3D दूरी से मोड़ा जाता है 3D होता है या जब रिविट लगाते हैं तो रिविट के center से दूसे रिविट के center की बीट की दूरी जो पिछ होती है वो 3D रखी जाती है तो थीड़ी भी एक कुशन है किस सीम का प्रियोग टॉप और बॉटम सिलेंडिकल जोड़ता है किसी जोब का दो पार्ट है एक टॉप पार्ट है एक बॉटम पार्ट है और सिलेंडिकल है दोनों जैसे मन लीजी एक सिलेंडिकल हमारी सीट उपर से है और एक cylindrical नीचे से seat है इन दोनों seat को जोड़ना है कैसे जैसे एक balty रहती है एक cylindrical होती है और balty में तली लगाई जाती है वो तली भी cylindrical होती है तो दो cylindrical पार्टों को जोड़ने के लिए केवल एक ही seam होती है उस seam को हम left seam कहते हैं left seam बहुत ही important question है इसका single seam और double seam जो होती है यह horizontal जोगों के लिए रहती है single seam और double seam sorry single seam और double seam जो होती है यह horizontal को यह नीचे लिखा हुगा है यह group seam लिखा हुगा है यह रहती है इसके लिए दोनों horizontal के लिए रहती group seam single seam और double seam होती है एक horizontal रहेगा और एक vertical रहेगा जैसे मैं साइड में बना के दिखा रहेगा यह vertical है और बर्टिकल और होरिजिन्टल के लिए, गूर्ड सीम होती है दोनों होरिजिन्टल के लिए, और लेप सीम होती है, दोनों सिलंडिकल के लिए, पाल्टी की तली लगाइ जाती है, लेप सीम की दोरा इसका first answer, right answer हो जाएगा, next question है तो last question है हमारा आज का, मेलट हैमर की धातु क्या होती है तो मेलट सबसे आप समझे मेलट का मतलब होता लकडी लेकिन जो मेलट हैमर होता है ये सारी चीजों का बनता है कटोर लकडी का भी बनता है प्लास्टिक का भी बनता है लेकिन इसमें जो है सभी आंसर है नहीं नीचे सभी आंसर नहीं है तो हमारी समझ से खतम हो जाती है तो इससे फर्स्ट आंसर लगाएंगे हम कठोर लकडी से बनाया जाता है वैसे ये कठोर रवर का भी बनता है और लेड का भी बनता है लेकिन अगर सभी आंसर होता तो आप जरूर सफल होगे और आपका एक एक दिन ऐसा आएगा आपको किसी का मुहिताज नहीं रहना पड़ेगा आपने जो आइडिया किये उसका भरफूर फायदा उठा पाएंगे आज के लिए इतना ही